Hello everyone, welcome back to my channel. जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि आजकल सभी स्कूल और colleges Google Meet, Zoom app और माइक्रोसॉफ्ट टीम के ज़रिए अपनी क्लासेस चला रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगी आपको माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप के बारे में कि कैसे ये काम करता है, कैसा इसका इंटरफेस है, क्या-क्या इसमें फीचर्स है, सब इस वीडियो में आपको बताए जाएंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए देखते हैं Microsoft teams app के बारे में। तो सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाकर इसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस इसका खुलेगा। स्कूल की तरफ से आपको एक ईमेल आईडी मिलेगी, उस ईमेल आईडी से आपको लॉगिन करना है और पासवर्ड अपनी तरफ से डालना है। तो इस तरह से कुछ इसके जो मेन सेटिंग है वो खुलेगी, उसमें आपका नेम आ जाएगा और नोटिफिकेशन आपको ऑन कर देना है वहाँ पर। इस तरह से आपको इसके एक्टिविटी सेक्शन दिखाई देगा, जहाँ पर कि मैम कुछ असाइनमेंट वगैरह जो भी जनरल रो, रोज़ के काम होते हैं वो यहाँ पर शो होते हैं। उसके बाद आप सेटिंग में जाकर अपने जो भी सेटिंग्स है वो कर सकते हैं। आ, उसके बाद आपको नेक्स्ट जो ऑप्शन मिलता है वो है चैट ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको। सेकंड नंबर पे है चैट ऑप्शन, जिसमें आ, कोई भी वर्क आपको सेंड करना है किसी को भी, आ, चाहे अपनी क्लास टीचर हो या अदर टीचर हो, आप सेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अदर्स जो भी क्लास के आपके क्लास फेलो है उनको भी, उनसे भी चैटिंग कर सकते हैं चैट ऑप्शंस में जाके। यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको जो मैम है उनको आप सर्च कर सकते हो यहाँ पर जाके, और जो आपके क्लास फेलो है उनको भी आप सर्च कर सकते हो। पूरे आपकी क्लास की लिस्ट यहाँ पर आ जाती है। उसके बाद हम हम जाएंगे टीम्स पे। यहाँ पर आपको टीम्स में यानी कि अलग अलग क्लासेस के बारे में होगा। जैसे कि जनरल फाइल में हम जनरल टीम्स में जाएंगे तो सारे के सारे जो भी हमारे सब्जेक्ट है उसके रिलेटेड जो भी एक्टिविटी हुई है वो आपको शो हो जाएगी। इंग्लिश में जाओगे तो इंग्लिश की फ़ाइल आपको शो होगी, जो भी इंग्लिश में वर्क डाला गया है वो शो होगा। देखिए फाइल्स, फोटोज़ एंड मोर में जाएंगे आप तो फाइल्स में आपको फाइल्स खुल जाएंगे, मोर में कुछ नहीं है। तो यहाँ पर जो भी फाइल्स और जो जो भी सब्जेक्ट है, इंग्लिश के बाद आप हिंदी में जाते हो तो हिंदी की आपको फाइल्स हिंदी सेक्शन में देखने को मिलेगी। उसी तरह से मैथ, जीके, हिंदी, साइंस और अदर्स चीज़ की भी फाइल्स जो है वो सेक्शन में जाके आपको ढूंढनी है। इस तरह से आपका वर्क ऑर्गेनाइज रहेगा। और नेक्स्ट है असाइनमेंट। जो भी आपको होमवर्क दिया जाता है या कोई असाइनमेंट करने को दिया जाता है वो आपको इस सेक्शन में देखने को मिलेगा। देखिए ये सारे असाइनमेंट पड़े हुए हैं। इसको चाहे तो आप यहीं पर सबमिट भी कर सकते हो और चाहे चैट ऑप्शन में भी भेज सकते हैं।
देखिए यहाँ पर मैम ने असाइनमेंट दिया है और उसके साथ साथ कुछ फाइल भी ऐड करी है कि किस तरह से बच्चे को करना है। तो यहाँ पर आप ऐड ऐड वर्क कर करके यहाँ पर इसको जमा कर सकते हैं और नहीं तो इजी हो, अगर इजी चाहते हैं तो चैट ऑप्शन में इसको करके आप भेज सकते हैं। अगला जो ऑप्शन है वो है कैलेंडर, जो कि इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट कैलेंडर वो है सेक्शन है, जिसमें क्लासेस कब है, कितनी तारीख को है, वो सारा इसमें शो हो जाता है। जैसे कि यहाँ पर है सिक्स मई को है इंग्लिश क्लासेस और साढ़े आठ बजे से और टाइम दिया गया उसका। उसके बाद मैथ की क्लास है, उसके बाद इंग्लिश म्यूज़िक की क्लास है। तो यहाँ पर शो कर रहा है कि कौन सी डेट को कौन सी क्लास है। सेवन मई को कोई मीटिंग नहीं है तो यहाँ पर नो मीटिंग शो कर रहा है। तो इस तरह से आपको सिर्फ यहाँ पर ज्वाइन बटन में जाकर इस टाइम को, जब भी टाइम होता है क्लास का, वहाँ पर ज्वाइन करना है। तो उस समय ब्लू बटन रहेगा तो ये ज्वाइन होके आप क्लास में चले जाएंगे। जैसे मैंने यहाँ पर ज्वाइन किया है, अभी क्लास का टाइम नहीं है पर फिर भी ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पर खाली क्लास मिलेगी। फिर भी आपको एक बार फीचर्स उसके जो है दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए कैमरा, माइक का बटन आया है और ये डिवाइस का स्पीकर का बटन आया है। तो कैमरे में जब आप जाओगे, यहाँ पर डिवाइस में आप जाओगे तो डिवाइस में डिवाइस और स्पीकर दोनों में ही रख सकते हो। यहाँ पर हैंड रेज करने का ऑप्शंस भी आपको मिलता है और यहाँ पर कैमरा मोड भी आपको मिलता है और माइक ऑन करने का भी आपको मिलता है ऑप्शंस। इसके साथ साथ आप यहाँ से चैट ऑप्शन में भी जा सकते हैं और इस लोगों को क्लिक करेंगे तो वापस आप अपने क्लास में आ जाएंगे। और फिर मीटिंग को लीव करने के लिए आपको ये रेड बटन पे प्रेस करना है। इसके बाद आप वापस आ जाएंगे अपने ऐप में। तो ये है कुछ इस तरह से माइक्रोसॉफ्ट टीम का इंटरफेस और काफ़ी इजी ही ये ऐप है, जिससे बच्चों को काफ़ी इजीली इसको समझ आ जाता है कि कैसे इसको यूज़ करना है। अगर पेरेंट्स नहीं भी है तो बच्चे इसको काफ़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे तो पर्सनली ये ऐप अच्छा लगा है क्योंकि मेरा बेटा इसमें ही क्लास करता है और काफ़ी आसानी से वो कर लेता है इसमें क्लास। पहले पहले तो मुझे बताना पड़ा पर इसके बाद वो कर लेता है। देखिए इस तरह से कुछ इस तरह से क्लास ज्वाइन होती है जब हम मोबाइल फ़ोन पे यूज़ करते हैं तो इस तरह से कुछ बच्चे दिखाई देता है, जिनके कैमरा ऑन है वो इस तरह से दिखाई देते हैं। यहाँ पर साइड में वो आ जाते हैं, बटन्स आ जाते हैं, camera, mic, speaker and hand raise और red button leave the meeting करने के लिए। तो कुछ इस तरह से इंटरफेस होता है माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप का।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, यूज़फुल रही होगी। तो वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।